silver के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आपको silver के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो चार परसेंट की तगड़ी जंप आपको silver के ऊपर देखने को मिल रही है। जो एनालिसिस करूंगा ये silver मेगा के ऊपर करूंगा। silver मेगा को देख के silver मिनी माइक्रो में आप ट्रेडिंग कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और साथ में यहाँ पे silver ई टी एफ के बारे में भी जानकारी दूंगा कि silver ई टी एफ के साथ भी आप कैसा इन्वेस्टमेंट का प्लान कर सकते हो और वहां से कैसे आप रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हो, वो भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की। मैं silver के ऊपर इंट्राडे लेवल प्रोवाइड कराता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस नहीं है। मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइब करके लिए एकदम free of cost level provide कराता हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू आप ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और लाइव मार्केट के ऊपर मैं वहाँ पे इंट्राडे लेवल प्रोवाइड कराता हूँ। क्रूड ऑयल के मार्केट के जितने भी कमोडिटीज यहाँ पे अवेलेबल हैं उसके सारे के लेवल आपको इंट्राडे लेवल मिलेंगे और कुछ होल्डिंग बेस भी लेवल में कभी कभी प्रोवाइड कराता हूँ। तो लाइव ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो लगभग लगभग उनसठ के आसपास क्रॉस हो चुका है। लगभग लगभग देख लीजिए बाईस सौ पॉइंट की तगड़ी जंप आज के ट्रेडिंग सेशन में लाइव मार्केट के ऊपर देखने को मिल रहा है। लाजवाब बाइंग देखने को मिल रहा है। काफ़ी दिन से मैं वीडियो में बोल रहा था कि आप वेट करिए, कुछ अभी अच्छे दिन आने वाले हैं, silver के ऊपर अच्छे दिन आने वाले हैं, बिल्कुल वही होते हुए देखने को मिल रहा है। लाजवाब बाइंग आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रही है। जो सेल करके फंसे होंगे उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, घबराने की ज़रूरत नहीं, उनके लिए भी यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे इस बीच के देख लीजिए, यहाँ पे एक बीच में एक रेजिस्टेंस बनता है। इस रेजिस्टेंस के हो सके थोड़ा सा डीप आने की कोशिश करेगा, लेकिन ये जैसे ब्रेकआउट करेगा बहुत तगड़ा मूवमेंट आपको दे सकता है। तो उनसठ तीन सौ के आसपास यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनता है। प्रीवियस रेजिस्टेंस यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे उनसठ तीन सौ के आसपास यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। और अभी यहाँ पे देख लीजिए उनसठ सौ के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है, तो इसी के आसपास है। ये जब ब्रेक करेगा तो बिल्कुल आपको चौंसठ हज़ार के टारगेट के साथ होल्ड कर सकते हो। आने वाले दिनों में ये चौंसठ हज़ार का टारगेट फर्स्ट टारगेट रहेगा और सेकंड टारगेट यहाँ पे सत्तर हज़ार के टारगेट के साथ भी होल्ड कर सकते हो। काफ़ी दिन से silver के अंदर गिरावट आ रही है, बहुत लोग यहाँ पे थक चुके हैं कि हम कब तक होल्ड करें मार्केट के अंदर। तो मैंने ये भी बोला था कि दीपावली के पहले पहले आपको यहाँ पे बड़ी मूवमेंट आने वाली है, दीपावली के पहले ही आपको अच्छी मूवमेंट मिलेगी और बिल्कुल आप डिप के अंदर बाय करके चलिए, आने वाले दिनों में अच्छे मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। हो सके यहाँ से ब्रेकआउट ना करे और डिप आ जाए तो यहाँ पे हर एक एक हज़ार पॉइंट के बीच में आप एवरेज स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हो और आने वाले दिनों में यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हो, खास करके जो बाई साइड बैठे उनके लिए। और जो सेल साइड बैठे यहाँ पे वेट करिए, जब तक वो सिक्सटी फोर नहीं जाता तब तक आप एवरेज मत करिए, क्योंकि अभी ओवरसोल्ड हो चुका है silver. यहाँ पे ओवरसोल्ड बिल्कुल हो चुका है, थोड़ा बहुत गिरावट आती है तो वो आपके लिए एग्जिट पोजीशन बनता है, ना कि बाइंग अपॉर्चुनिटी। पिछले वाले वीडियो में बताया था मैंने कि कोशिश करें यहाँ पे बाय करने की कोशिश करिए, डिप में बाय करने की कोशिश करिए। यहाँ पे तिरेपन तक आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके ही पहले ये पलट गया और अच्छा खासा अभी यहाँ पे बाइंग के ऊपर यहाँ पे देखते हुए आपको देखने को मिल रहा है।
तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, यहाँ पे होल्ड करिए। चौंसठ हज़ार का फर्स्ट टारगेट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा एक रेजिस्टेंस यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। हो सके इसके आसपास आपको बासठ हज़ार पाँच सौ को आसपास जाके फिर यहाँ पे एक थोड़ा सा सस्टेन करेगा। ये silver इतने जल्दी भागने वाला नहीं है, आप घबराइए मत। जो सेल साइड बैठे हैं बिल्कुल यहाँ पे जब तक चौंसठ हज़ार नहीं जाता तब तक एवरेज मत करिए, और जो बाई पे बैठे हैं बिल्कुल होल्ड करके चलिए। यहाँ पे ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ भी होल्ड कर सकते हो। इसके लो के नीचे आपको ट्रेल स्टॉप लॉस लगा के आप ट्रेड ले सकते हो। तो ट्रेल स्टॉप लॉस आपके लिए चौपन हज़ार दो सौ के यहाँ पे जो ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ चौपन हज़ार दो सौ के ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। लाइव मार्केट में देख लीजिए अभी पच्चीस सौ पॉइंट के आसपास तगड़ा जंप अभी लाइव मार्केट में आपको silver के ऊपर देखने को मिला। बिल्कुल रेजिस्टेंस के पास है तो थोड़ा बहुत सेलिंग आएगा यहाँ से, और जिसने ऑलरेडी यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट बुक करके भी आप निकल सकते हो। किसी ने चौवन के आसपास किसी ने लिया होगा तो बिल्कुल यहाँ पे अपनी पोजीशन आप होल्ड एग्जिट कर, तो किसी ने यहाँ पे नीचे की तरफ से बाई किया होगा, हो सके किसी ने यहाँ पे चौवन के लेवल में किसी ने बाई किया होगा तो अपनी पोजीशन यहाँ पे आप एग्जिट भी कर सकते हो। और यहाँ से काफ़ी दिन मैंने वीडियो में बोला भी था कि एक ही दिन के अंदर आपको दो से लेके तीन हज़ार पॉइंट की मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है, और वही मूवमेंट आज आ गया है। silver के अच्छे दिन आने वाले हैं। जब भी डिप मिलता है बिल्कुल बाय करने की कोशिश करें, और जो सेल साइड बैठे हैं वो चौंसठ हज़ार का वेट करिए। जिस दिन चौंसठ हज़ार जाएगा तो वहाँ पे एक पोजीशन आप जरूर ऐड कर सकते हो। और यहाँ से बाय साइड हर एक एक हज़ार पॉइंट पे डिप के अंदर बाय करने की कोशिश करिए। यहाँ पे टारगेट आपको चौंसठ हज़ार तक रहेंगे, सेकंड टारगेट यहाँ पे सत्तर हज़ार तक भी मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर जो जानकारी दिया ये मेरा सेल्फ एनालिसिस है, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ। जो एनालिसिस करूँगा वो हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। ये कमोडिटी मार्केट है, यहाँ हर दो मिनट बाद कोई ना कोई न्यूज आती रहती है। तो हम तो कमोडिटी मार्केट है, कमोडिटी मार्केट के अंदर हर दो मिनट बाद कोई ना कोई न्यूज आती रहती है, तो उसके ऊपर भी फोकस करके चलिए और कोशिश करिए बाय साइड बैठने की, ना कि सेल साइड बैठने की। फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।